एक तरफ Pathaan जिसने 1000 करोड़ कमा लिए और एक तरफ सेल्फी, शहजादा Flop. बोल सकते हैं वो तो रीमेक थी, लेकिन दृश्यम 2 भी रीमेक थी, तो उसने कैसे 300 करोड़ कमा लिए? ये क्या चल रहा है? इतना कंफ्यूजन, इतनी अनसर्टेनिटी। फिक्र मत करिए, मैं आपको बताता हूँ क्या हो रहा है। ये बहुत क्लीशे है बोलना कि कंटेंट अच्छा है तो मूवी चलेगी। कोविड के पहले से स्टार के नाम पे मूवी चल सकती थी, लेकिन कोविड के बाद ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि ऑडियंस इवॉल्व हो चुकी है। अगर ऐसा है तो फिर एक्शन हीरो क्यों नहीं चली? वो तो बढ़िया मूवी थी, पर थिएटर कोई गया ही नहीं देखने, लेकिन ओटीटी पे सबने उसको एंजॉय किया। अब वो इसलिए है क्योंकि पूरी दुनिया में फाइनेंशियल क्राइसिस चल रहा है और थिएटर में मूवी देखने जाना बहुत ज्यादा महंगा है, और इसलिए लोगों की थिएटर जाने की फ्रीक्वेंसी कम हो गई है। उसके कंपैरिजन में ओटीटी पे मूवी देखना बहुत सस्ता है, एक दो महीने बाद तो आई जाती है, वेट कर लेंगे। और ऐसा नहीं है कि लोगों के पास पैसे ही नहीं है मूवी देखने के, है उनके पास, उनको देखनी है मूवी बड़े थिएटर में, वो एक्सपीरियंस उनको अच्छा लगता है, तभी तो लोग गए Pathaan देखने। पर वो ये पैसे सिर्फ बेस्ट फिल्म को देखने के लिए लगाएंगे, हर फिल्म के लिए नहीं। पर फिर सवाल उठता है कि बिना मूवी देखे कैसे पता चलेगा कि बेस्ट है कि नहीं? और यहाँ मैं आपको बता दूं कि लास्ट एक साल में जितनी भी बॉक्स ऑफिस सक्सेस हुए हैं उन सब में एक चीज कॉमन है, चाहे वो मूवी साउथ से हो, नॉर्थ से हो, वेस्ट, ईस्ट, हॉलीवुड, कहीं से भी, और वो है मूवी के पीछे हाइप, उसके बारे में चर्चा रिलीज से पहले और रिलीज के बाद में। रिलीज से पहले हाइप तो बड़ी मूवीज की होती है, जैसे Pathaan, ब्रह्मास्त्र, विक्रम, केजीएफ, और रिलीज के बाद हाइप होती है वर्ड ऑफ माउथ से, जब लोग कहते हैं बहुत बढ़िया मूवी देखी, जैसे कश्मीर फाइल्स, कांतारा। पर ये हाइप करती क्या है? ये मूवी को चर्चा में ले आती है, एक टॉकिंग पॉइंट बना देती है। और हम सब ठहरे इंसान, और थिएटर में मूवी देखना एक कम्युनिटी एक्सपीरियंस होता है, और इसलिए जब एक मूवी के पीछे हाइप होती है तो वो मूवी रेलेवेंट हो जाती है, वो एक बड़ा इवेंट बन जाती है हमारी लाइफ में। हमारे आसपास सब उसके बारे में बात कर रहे होते हैं, सोशल मीडिया पे, हमारे सोशल सर्कल्स में, हर जगह, और हमें फोमो हो जाता है, भाई हम कैसे मिस आउट कर दें, सब उसके बारे में बातें करनी है तो मुझे भी देखनी है मूवी, मुझे भी उसके बारे में बात करनी है। और ये बिल्कुल फर्क नहीं पड़ता कि आपको मूवी अच्छी लगेगी नहीं, उसका कुछ लेना देना नहीं है, लेकिन आपको उस डिस्कशन का पार्ट बनना है, आपको भी अपनी ओपिनियन रखनी है, क्योंकि आज के जमाने में वही तो मैटर करता है। और इसलिए आजकल अच्छी मूवी मार्केटिंग कुछ नहीं होती, सिर्फ मार्केटिंग होती है। Pathaan का एग्जाम्पल ले लेते हैं, शाहरुख खान वापस आ रहा है 4 साल के बाद, वो भी एक एक्शन मूवी में, जो एक वायर ऑफ स्पाई यूनिवर्स का पार्ट है, जिसमें ऋतिक या सलमान भी आ सकते हैं। ये रूमर्स थे मूवी आने से पहले। और उसके ऊपर जब उसके गाने रिलीज हुए, उस पर कंट्रोवर्सी हो गई, बॉयकॉट चला दिया, जिसने आग में तेल डालने वाला काम कर दिया, और उस वजह से ये मूवी से भी बड़ी बात हो गई। अचानक से लोगों को मूवी सिर्फ देखनी नहीं थी, मूवी को सपोर्ट करना था, शाहरुख को सपोर्ट करना था, bollywood को सपोर्ट करना था, सब लोगों को फर्स्ट डे फर्स्ट शो देखनी है, और ऐसा हुआ। और मूवी रिलीज होने के बाद बहुत वीडियोस आए कि लोग नाच रहे हैं, गा रहे हैं थिएटर में, मजे ले रहे हैं, सलमान और शाहरुख के सीन्स को शेयर किया जा रहा है, और जिन्होंने मूवी नहीं देखी थी अब उनको फोमो हो गया, भाई हमें भी देखनी है, हमें भी एंजॉय करना है। और इस वजह से ये फिल्म याद रखी जाएगी काफी टाइम तक, 5 साल 10 साल लोग बात करेंगे, यार मैं तो Pathaan पहले दिन देखने गया था, ये हुआ था तब, ऐसा हुआ था, एक याद बन जाएगी। और सेम चीज हुई बाकी मूवीज के साथ, उन मूवीज ने एक इंपैक्ट क्रिएट किया कि आपको याद रहे, और जो मूवी नहीं कर पाती वो लोग भूल जाते हैं एक हफ्ते में ही।
अब ये चीज मैंने नोटिस कर ली तो ऑफकोर्स इंडस्ट्री के लोग तो नोटिस कर ही लेंगे और इस वजह से एक ट्रेंड शुरू होगा नया। रीमेक बनना कम हो जाएंगी लेकिन बनेंगी, और अगर कुछ अलग तरीके से रीमेक बने जैसे भोला आ रही है तो वो होता रहेगा, लेकिन सीक्वल बनना बढ़ जाएंगी और फ्रेंचाइज फिल्म बनेंगी और मल्टी स्टारर फिल्म बनेंगी और यूनिवर्स बनेंगे, चाहे एक मूवी दूसरे से कनेक्ट हो रही है। और इंडियन सिनेमा भी हॉलीवुड की तरह उस पाथ पे चल जाएगा। जैसे हॉलीवुड में आज सिर्फ मार्वल, डीसी, बड़ी ब्लॉकबस्टर्स, फ्रेंचाइज, सीक्वल्स बन रही हैं, वैसे इंडिया में शुरू हो जाएगा। अब वो इंडियन सिनेमा के लिए अच्छी बात है, बुरी बात, ये तो वक्त ही बताएगा कैसे हमारे प्रोड्यूसर्स, फिल्म मेकर्स उसके थ्रू निकलते हैं। अगर वापस सिर्फ पैसे कमाने में लग गए तो भाई कोई फ्यूचर नहीं रहेगा, लेकिन अगर उससे उठ गए और अच्छी मूवीज बनाने में फोकस किया तो हम कहीं और पहुंच जाएंगे। पर आपको क्या लगता है मुझे कमेंट्स में जरूर बताइए। अगर वीडियो अच्छी लगी मेरी ये वीडियो नेक्स्ट जरूर देखना, लाइक बटन दबाना, वीडियो को शेयर करना और मैं मिलता हूँ आपको अगली बार। जय हिंद।